मेगाले की राजदानी शीलोंग में गुरुवार को दो गुटों में हुई जड़प के बास से ही तनाव जा रही है सैना कल खुद मुच्चा संभाला उर्ख पूरे शहर में फ्लैग मार्च किया इस बीश मुख्यमंतरी कॉन रोट के सग्मा ने उचिस्तरी बैटक कर हालात की समिक्षा की शहर में कल तीन बज़े के बाद से इंटरनेट बंदे थाना लुबनेंट गिरी के 14 इलाकों में कर्फियू लगाया गए हुए पूरे शिलॉंग में राद 10 बज़े से सुबा 5 बज़े तक कर्फियू लगाया जाता है विवात का मुल्ए बज़ा है बड़ा बज़ार ऎलाके में कतीत तौर पर एक निजरी के बच चलाने वाले एक खासी समुदाय के ड्रायवर ने पंजाबी मूल्की एक लड़की के साथ कतीत तौर पर छेड़ चाड़की इसके बाद लड़की के जानने वालों ने उस लड़के को बुरी तरीके से पिटाई कर दी उस वक्त बामला पुलिस में पहुँच गया और शान्त हो गया लेकिन रात होते होते आग जैने और तोड़ फोर शुरू हो गई शिलॉंग के 101 कहें आर्मी केंट इलाके के आसपास तक्रीबन 200 पंजाबी परिवार रहते हैं जिनने शुरक्षा की दुस्टी से आर्मी केंट में ठराया गया वहाँ कुछ टूरिस्ट भी है जो अभी होटलों में ज्यादा तर इस गटना के बाद महाँ से वापत चले गए कल सीम, कॉनरेट, सगमा और ग्रे मंतरी ने खासी लोगों से बात करने की कोशिश की लेकिन कोई हल नहीं निकला कासी लोग शिलोंग से पंजाबी बस्ती हटाने की बात कर रहे हैं कल रात भी शिलोंग के कुछ इलाकों में पैट्रोल बम फैके गए और स्वारजेनिक संपत्ति को नुक्सान पहुचाया गया जिसके बात पुलिस ने आसू गैस के गोले छोड़े लेकिन अभी भी सरकार की तरफ से अर्द सैनिक बलो का बल प्रियोग की मना ही है